Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम कक्षा 9वीं Hindi Lokbharati कविता क्रमांक 8 उड़ान, इस कविता के प्रश्न उत्तर देखने वाले हैं। तो देखिए अभी कल्पना पल्लवन, मैं चिड़िया बोल रही हूँ, इस विषय पर स्वप्रेरणा से लेखन कीजिए। उत्तर देखिए, मैं एक चिड़िया हूँ, मेरा और मनुष्य का सदियों पुराना साथ है। जहाँ जहाँ मनुष्य गया मैं भी वहाँ वहाँ पहुँच गई, परंतु पिछले कुछ वर्षों से मेरा अस्तित्व खतरे में है। पहले घर खुले खुले होते थे, उनमें बरामदे, बड़ी बड़ी खिड़कियाँ आदि होते थे। हम घरों के अलों में तस्वीरों के पीछे अपना घोंसला बना लेती थी, आराम से अपने बच्चों को बड़ा करती थी। घरों के बच्चे हमारे लिए दाना पानी भी रख देते थे, ताकि दाना लाने के लिए नन्हे बच्चों को छोड़कर हमें बाहर जाना न पड़े। परंतु आजकल के छोटे छोटे घर अधिकतर तो बंद ही रहते हैं, खुलते भी हैं तो केवल बाहर आने जाने के लिए, उनमें भी पर्दे पड़े रहते हैं। हमारा प्रवेश वहाँ कैसे हो? तो अब हमारा कल्पना पल्लवन कंप्लीट हो गया है। अब हम देखेंगे पाठ के आंगन में। तो देखिए यहाँ पे क्या पूछा है हमें, सूचना के अनुसार कृति पूर्ण कीजिए, लिखिए। सही विकल्प चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए। तो देखो अभी क, परों में शक्ति हो तो ऑप्शन 1 उपलब्ध नभ को नापना है। तो वो वाक्य कैसे बनेगा, परों में शक्ति हो तो उपलब्ध नभ को नापना है। अब देखो ख, सुलगते आप बाहर से, ऑप्शन क्रमांक 2 अंगन नहीं मांगा करते। तो देखिए सुलगते आप बाहर से अंगन नहीं मांगा करते। तो अब देखिए सेकंड नंबर, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का सरल भावार्थ लिखिए। तो देखिए अंधेरे के इलाके में डैश डैश नमन मांगा नहीं करते। अब उत्तर देखिए, जब व्यक्ति अंधेरे क्षेत्र में हो तो वहां प्रकाश के किरण मांगने से कोई लाभ नहीं है, क्योंकि वहां प्रकाश होगा ही नहीं। इसी तरह जब हम कांटों के वन में हो तो वहां फूलों की आशा करना या फूल मांगना व्यर्थ है, क्योंकि वहां फूल मिल ही नहीं सकते। जो व्यक्ति आदर के योग्य होता है वह स्वयं ही विनम्र हो जाता है, उसे किसी से नमस्कार करवाने की आवश्यकता नहीं होती। ऐसे व्यक्ति को लोग स्वयं झुककर नमस्कार करते हैं, उसका सम्मान करते हैं। अब देखिए तीसरा प्रश्न, कविता द्वारा दिया गया संदेश अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर देखिए, कविता द्वारा अनेक मानवीय गुणों का संदेश दिया गया है। स्वाभिमान, विनम्रता, हौसला, दूरदृष्टि, अपनी गलती पर पश्चाताप करना आदि गुण किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक है। स्वाभिमान मनुष्य में आत्मविश्वास उत्पन्न करता है। विनम्र व्यक्ति सर्वत्र आदर पाता है। हमारा हौसला जितना अधिक होगा, हम उतने ही ऊंचे लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। दूरदृष्टि हमें हमारे लक्ष्य निर्धारण में सहायता करती है। गलती प्रत्येक इंसान से हो जाती है। अपनी गलती को न समझना, समझकर भी सुधारने का प्रयास न करना, पश्चाताप करने को अपना अपमान मानना हमें अप्रिय बनाता है। हमें अधिक से अधिक मानवीय गुणों का विकास करने का प्रयास करना चाहिए।
अब देखो चौथा प्रश्न, कविता में प्रयुक्त विराम चिन्हों के नाम लिखकर उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। पहला देखिए अल्प विराम, न हूँ न हाँ चुपचाप बैठ। दूसरा है योजक चिन्ह, राजा रानी दोनों उपवन में सैर कर रहे थे। राजा रानी में क्या है? योजक चिन्ह। तीसरा देखिए पूर्ण विराम, आखिर वह शुभ दिन आ पहुंच। हम क्या देते हैं? पूर्ण विराम। अब देखिए चौथा संजाल, कवि ने इन मानवीय गुणों की और संकेत किया है। कौन से कौन से वो? आदर, नमन, शक्ति, पश्चाताप। तो यहाँ पे हमारे ये कविता के प्रश्न उत्तर खत्म होते हैं। If you like this video, then don't forget to like, subscribe, share and also don't forget to comment. Thanks for watching.